अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फ़हीम खान। नेशनल सेविंग की अपडेट, प्राइवेट बैंकों की अपडेट, बजट, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह, पेंशन, ईओबीआई की अपडेट के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूं। रिक्वेस्ट आप लोग से यही है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि डेली बेसिस पे जो हम आप लोगों के लिए वीडियोस बना रहे हैं, चाहे वो नेशनल सेविंग से रिलेटेड हो, प्राइवेट बैंकों से रिलेटेड हो, बजट हो, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह हो, पेंशन हो, ईओबीआई हो, वीडियो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को मिले और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। आज की जो हमारी वीडियो है वो कौमी बचत से रिलेटेड है। स्क्रीन पे जो आपको वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का नोटिफिकेशन दिख रहा है, जिसमें जो है शरह सूद जो है ये नोटिफिकेशन 12 सितंबर को जारी हुआ और जनाब 13 सितंबर से जो है वो जो शरह सूद है वो साढ़े उन्नीस परसेंट से साढ़े सत्रह परसेंट पर आ गया है। ठीक है, ये आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। 12 सितंबर की शाम को ये इशू हुआ और 13 सितंबर से एप्लीकेबल है। आज की वीडियो में हम बात करें जनाब मॉनिटरिंग पॉलिसी, शरह सूद में दो परसेंट की कमी, शरह सूद में कमी की वजह से कौमी बचत की स्कीमों पर मनफी असरात। ठीक है, और दूसरा जनाब कौमी बचत के सरमायाकार मुतवज्जा हों, इंतहाई अहम वीडियो है कौमी बचत के सरमायाकारों के लिए। अच्छा, थोड़ा सा मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे एक चीज़ शेयर करता हूँ कि जनाब ग्यारह सितंबर जो है, ग्यारह सितंबर आज भी इक्कीस सितंबर है और ग्यारह सितंबर की बात करूँ मैं तो ग्यारह सितंबर को कौमी बचत की तरफ से नोटिफिकेशन जारी होता है। ग्यारह सितंबर की डेट को जारी हो गया था। अगर आप नोटिफिकेशन को देखेंगे, हमारे वीडियोज़ में देखेंगे जिसमें हमने नोटिफिकेशन आप लोगों के साथ शेयर किया, तो उस नोटिफिकेशन पर डेट लिखा हुआ, साइन हुआ है जनाब कि ग्यारह सितंबर की डेट को जो है ये नोटिफिकेशन इशू हुआ है। ग्यारह सितंबर को हमारे पास आ भी गया था। ठीक है, हमने आप लोगों को इन्फॉर्म भी कर दिया था। तो ग्यारह सितंबर को जनाब कौमी बचत की तरफ से नोटिफिकेशन जारी होता है जारी होता है जिसमें कौमी बख्तर कौमी बचत की मुख्तलिफ़ स्कीम हो, जैसे जनाब आ, आप ले लें शॉर्ट टर्म सेविंग certificate हो गया, रेगुलर इनकम certificate हो गया और स्पेशल सेविंग certificate हो गया, स्पेशल सेविंग अकाउंट हो गया। मुख्तलिफ़ स्कीमों का मुनाफा रेट जो है ग्यारह सितंबर को अनाउंसमेंट आ गई थी कि कम हो जाएगा। बारह सितंबर को सुबह नौ बजे जो लोग भी कौमी बचत में गए और उन लोगों ने रेगुलर इनकम certificate हो गया या शॉर्ट टर्म सेविंग certificate हो गया या फिर दूसरी स्कीमें हो गई, जिन स्कीमों का मुनाफा रेट कम हुआ था उनको बारह सितंबर सुबह नौ बजे जिन लोगों ने ये स्कीमें ली उनका जो है मुनाफा रेट नया मिला, मतलब जो कम हो चुका था उस हिसाब से मिला, क्योंकि ग्यारह सितंबर का अनाउंसमेंट आ गई थी, कौमी बचत की स्कीमों का मुनाफा रेट तब्दील हो गया। अच्छा, ये ग्यारह सितंबर ग्यारह सितंबर बारह सितंबर सुबह नौ क्यों कर रहा हूँ मैं अभी आके जाके आपको इसकी डिटेल बताता हूँ। अच्छा, शरह सूद में कब तब्दीली कब हुई? बारह सितंबर की शाम को, शाम के पाँच बजे। और कौमी बचत ने कब ऐलान कर दिया था? कौमी बचत ने ऐलान कर दिया ग्यारह सितंबर को कि कौमी बचत की स्कीमों का मुनाफा रेट तब्दील हो गया और बारह सितंबर से बारह सितंबर से एप्लीकेबल है। और बारह सितंबर की सुबह नौ बजे जो है वो कौमी बचत की स्कीमों का मुनाफा रेट तब्दील हो चुका था। जिन लोगों ने बुकिंग कराई उनको जो कम जो नया मुनाफा रेट था जिसमें कमी हुई थी वो लगना शुरू हो गया। ठीक है, और जो शरह सूद की अनाउंसमेंट आई है वो आई शाम के पाँच छः बजे, ठीक है। मतलब बारह सितंबर ख़त्म हो चुका था और नोटिफिकेशन में लिखा हुआ भी यही था कि जनाब तेरह सितंबर से एप्लीकेबल है। मतलब कौमी बचत ने अपनी मुनाफा स्कीमों पे जो है कमी ऑलरेडी कर दी थी ग्यारह सितंबर को, और जो नोटिफिकेशन आया है स्टेट बैंक का वो आया है बारह सितंबर की शाम को, और जो कैप एप्लीकेबल होगा तेरह सितंबर से। मतलब कौमी बचत ने जो अपने मुनाफा स्कीमों में तब्दीली की थी ग्यारह सितंबर को, उस वक्त जो शरह सूद था वो कितना था, वो साढ़े उन्नीस परसेंट था। अब थोड़ा सा और बैक जाते हैं। बैक से मुराद ये कि जनाब कौमी बचत ने सात अगस्त 2024 को नोटिफिकेशन जारी किया जिसमें जो है कौमी बचत के मुख्तलिफ स्कीमों का मुनाफा रेट तब्दील हुआ। सात अगस्त की बात है, बहुत पुरानी बात नहीं, पिछले महीने की बात है। हम सितंबर में, पिछले महीने सात अगस्त 2024 की बात हो रही है। सात अगस्त को कौमी बचत की मुख्तलिफ स्कीमों का मुनाफा रेट तब्दील हुआ। उसके बाद क्या हुआ जनाब, इक्कीस अगस्त को जो है वो फिर सर्कुलर इशू होता, नोटिफिकेशन इशू होता कौमी बचत की तरफ से, और वंस अगेन कौमी बचत की मुख्तलिफ स्कीमों का मुनाफा रेट तब्दील होता है, ठीक है। इक्कीस अगस्त गुजरा, फिर आया ग्यारह सितंबर। ग्यारह सितंबर को जो है कौमी बचत की तरफ से फिर नोटिफिकेशन इशू होता है और कहा जाता है जनाब बारह सितंबर से जो है कौमी बचत की मुख्तलिफ स्कीमों का मुनाफा तब्दील हो चुका है, ठीक है। मतलब अगर आप देखें सात अगस्त से लेकर बारह सितंबर पर तक कितने दिन बनते हैं, टोटल थर्टी थ्री, बत्तीस या तैंतीस दिन बनते हैं, ठीक है। बत्तीस या तैंतीस दिन में तीन दफ़ा कौमी बचत ने अपने स्कीमों के मुनाफा रेट में तब्दीली की है। और यहाँ पे मज़े की एक चीज़ ऐड करूँ कि इन तीनों मतलब सात अगस्त, इक्कीस अगस्त और बारह सितंबर को जब मुनाफे में तब कमी की गई, इस वक्त शरह सूद जो है वो साढ़े उन्नीस परसेंट था, ठीक है, क्योंकि बारह सितंबर की सुबह कौमी बचत के मुनाफे में तब्दीली हो चुकी थी और बारह सितंबर की शाम को जो है स्टेट बैंक का सर्कुलर आया कि जनाब शरह सूद में कमी कर दी। मतलब सात अगस्त हो गया या इक्कीस अगस्त हो गया या फिर बारह सितंबर हो गया, कौमी बचत ने इन तीनों डेट्स में कौमी बचत की मुनाफा स्कीमों में जो कमी की थी, इस वक्त जो शरह सूद था वो साढ़े उन्नीस परसेंट था, साढ़े सत्रह परसेंट नहीं था। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ और नोट करेंगे जनाब, जो मैं कह रहा हूँ सात अगस्त से लेके बारह सितंबर थर्टी थ्री डेज तैंतीस दिन बनते हैं। मतलब कौमी बचत ने हर ग्यारह दिन बाद जो है नोटिफिकेशन जारी किया है और कौमी बचत के स्कीमों का मुनाफा रेट हर ग्यारह दिन बाद जो है तब्दील किया। मतलब सात अगस्त, इक्कीस अगस्त, फिर बारह सितंबर, बत्तीस तैंतीस दिन बनते हैं। मतलब हर ग्यारह दिन बाद जो है कौमी बचत ने बचत ने कौमी मुख्तलिफ स्कीमों को मुनाफे में कमी की है। और अगर इसमें से सैटरडे संडे आप निकाल दें तो तकरीबन 20-25 दिन बनते बनते हैं, ठीक है, 25 दिन बनेंगे, मतलब 25 दिन और कम हो जाएंगे, मतलब हर 10 दिन के डिफरेंस से, 8 दिन के डिफरेंस से जो है, 8-9 दिन के डिफरेंस से कौमी बचत ने अपनी मुख्तलिफ स्कीमों के मुनाफे में तब्दीली की, मुनाफे में कमी की। कौमी बचत की कुछ स्कीम ऐसी भी है जिसका मुनाफा 7 अगस्त को भी कौमी बचत ने कम किया, नोटिफिकेशन जारी किया कि जनाब शॉर्ट टर्म सेविंग certificate का मुनाफा जो है वो 7 अगस्त को कम कर दिया गया। 21 अगस्त को दोबारा नोटिफिकेशन ज़्यादा जारी होता है जनाब कि शॉर्ट टर्म सेविंग certificate का मुनाफा फिर से कम कर दिया गया। और फिर 12 सितंबर को फिर नोटिफिकेशन जारी होता है कि जो शॉर्ट टर्म सेविंग certificate इसका मुनाफा वंस अगेन कम किया गया। मतलब कुछ स्कीमें ऐसी हैं जिनका हर 10 दिन, 11 दिन बाद, 8 दिन, 9 दिन, 10 दिन बाद जो है नोटिफिकेशन जारी हुआ और हर दफ़ा 10 दिन बाद, 11 दिन बाद जो है कौमी बचत ने इस स्कीम के मुनाफा रेट में कमी की है। वंस अगेन ये जुमला रिपीट करूँगा, उस वक्त शरह सूद था 19.5%। यहाँ पर जो कौमी बचत के सरमायाकार हैं वो ज़रा मुतवज्जा हों। कौमी बचत की मुनाफा स्कीम में वंस अगेन जो है जो है कमी हो सकती है, बल्कि होनी है, ठीक है। अब ये होनी है, इसके बारे में जो मुख्तलिफ राय है वो ये कि जनाब हो सकता है सितंबर के के एंड में, ठीक है, कौमी बचत की तरफ से कोई नोटिफिकेशन जारी हो जाए और कौमी बचत की मुख्तलिफ स्कीम का मुनाफा रेट कम कर दिया जाए, ठीक है। एक तो यह है, या फिर अक्टूबर के शुरू में, अक्टूबर के शुरू में जो है कौमी बचत की तरफ से कोई सर्कुलर इशू होता है, कोई नोटिफिकेशन इशू हो और कौमी बचत के जो मुख्तलिफ स्कीम है उसका मुनाफा रेट कम कर दिया जाए। अच्छा, कौमी बचत की स्कीमों का मुनाफा रेट कम होने के 99% चांसेस है। वैसे ही अब आप, आपको मैंने प्रूफ कर दिया कि जनाब 7 अगस्त हो, 21 अगस्त हो, 12 सितंबर हो, इस वक्त जब कौमी बचत अपने मुनाफा स्कीमों में कमी कर रहा था, इस वक्त शरह सूद 19.5% था। इस वक्त हम 21 सितंबर की डेट में बैठे हैं और इस वक्त जो शरह सूद है वो 17.5% हो चुका है। तो मतलब किसी भी एंगल से आप देखेंगे, किसी भी उस शख्स से पूछेंगे जो कौमी बचत में सरमायाकारी करता है, उससे आप पूछेंगे, या फिर अगर आपका कुछ लिंक है कौमी बचत के लोगों से, उनसे आप पूछेंगे तो वो कहेंगे जनाब कौमी बचत की स्कीमों में 99% चांस है कि मुनाफा रेट में कमी होगी। आज की जो वीडियो बनाने का मेन मकसद है और जो बार बार मैं एड्रेस कर रहा हूँ जनाब कौमी बचत के सरमायाकारों को, वो इसीलिए कर रहा हूँ कि जनाब आपने जो भी कौमी बचत की स्कीमों में सरमायाकारी करनी हो, जो भी स्कीम आपकी फेवरेट हो, चाहे वो बहबूद सेविंग certificate हो, पेंशन बेनिफिट अकाउंट हो, शॉर्ट टर्म सेविंग certificate हो, रेगुलर इनकम certificate हो, स्पेशल सेविंग certificate हो, डिफेंस सेविंग certificate हो, या फिर सर्वा इस्लामिक टर्म अकाउंट हो। मतलब सर्वा इस्लामिक टर्म अकाउंट में लोग सरमायाकारी कर सकते हैं अगर उनका सर्वा इस्लामिक से सेविंग अकाउंट, सीसा अकाउंट का अकाउंट खुला हुआ हो, ठीक है। जिनका नहीं खुला हुआ वो तो नहीं कर सकते, लेकिन सीता में क्या है, जिनका अकाउंट खुला हुआ है सीसा का, वो सीता में सरमायाकारी कर सकते हैं। तो कौमी बचत की जो भी आपकी फेवरेट स्कीम है या जिनमें आप सरमायाकारी करना चाहते हैं, जो भी सरमाया आपने कौमी बचत में इन्वेस्ट करना है, जल्द अज जल्द कर दें, क्योंकि अचानक कोई भी न्यूज़ जो है वो आ जाएगी। और आपको मैंने साबित किया दस दिन आठ दिन के डिफरेंस से कौमी बचत ने तीन दफ़ा जो है नोटिफिकेशन जारी किया है और कौमी बचत की मुख्तलिफ़ स्कीमों का मुनाफा रेट कम किया है। तो जनाब ये था आज का मेन मकसद वीडियो बनाना कि जनाब कौमी बचत की स्कीमों का मुनाफा रेट तब्दील होने वाला, कम होने वाला, तब्दील नहीं कहूँगा, कम होने वाला है। और कोई भी कौमी बचत की एक स्कीम ऐसी नहीं है जिसमें ये चांसेस हो कि जनाब इसका मुनाफा बढ़ेगा। तमाम स्कीमों के बारे में कुछ अच्छी खबर नहीं। इवन बहबूद सेविंग सर्टिफिकेट हो, पेंशन बेनिफिट अकाउंट हो, इनके बारे में भी खबरें यही हैं कि जनाब इनका मुनाफा रेट कम होगा। तो आप लोगों से गुजारिश यही है जनाब, कौमी बचत की सरमायाकारों से जो भी सरमायाकारी करनी है आप कर लें। कौमी बचत की स्कीमों का मुनाफा रेट 99% चांसेस है कम होने के। अगर नहीं होता है तो अल्लाह करे ना हो, सारी ज़िंदगी ना हो, लेकिन बहरहाल जो फैक्ट है, जो हकीकत है, उससे तो हम मुँह नहीं फेर सकते, ठीक है। तो ये अब तक की अपडेट है जनाब, जो भी आपने सरमायाकारी कर लें। यहाँ पे हम वीडियो ख़त्म करते हैं। उम्मीद है वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। रिक्वेस्ट आप लोग से यही है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, वीडियो को शेयर कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि डेली बेसिस पे जो हम आप लोगों के लिए वीडियोस बना रहे हैं, चाहे वो नेशनल सेविंग से रिलेटेड हो, प्राइवेट बैंकों से रिलेटेड हो, बजट हो, सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह हो, पेंशन हो, ई ओ बी आई हो, वीडियो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को मिले और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।